दोस्तो क्या आपको हो रही है परसान ही अपने फोन के लिए बेस्ट वीडियो एडिटिंग धूडने में मैं बात नहीं कर रहा हूं के नाइन मास्टर और पावर डिरेक्टर की तो उन दोनों को हटा के मैं आपके लिए लाया हूं जो की freely and बिना watermark के आपकी वीडियो को एडिट करेंगे like a professional so what's up guys मेरा नाम है पंकचिन आप देख रहे हैं टेकन टॉक्स चैनल वीडियो काफी ज़्यादा informative होने वाली और आप भी अगर ढूड़ रहे हो एक best and free without watermark के आने वाला एक best software वो भी आपके phone के लिए तो ये वीडियो definitely आपके लिए होने वाली है और अगर आप सब सोच रहे हो ऐसे YouTube के field में आने के लिए definitely ये वाली जो list है ये में जो package आप सब के लिए ले के आया हूं ये आपके काम के ही है तो गई वीडियो को start करने से पहले पता है या नया बंदा देख रहा है like करके एक चोटी सी request है subscribe करके ग्रे कर लेना है चाहे तो ये वीडियो को आप अपने friend circles में share कर सकते है relative में share कर सकते है तो कोई जाबदा time waste नहीं करते हो और इसी power and energy के साथ वीडियो को करते है start तो यहां पर जो मेरा पहला एप है जो पहले editing package में आता है उसका नाम है वीडा एप मैं करता हूँ इसको जल्दी से open and फिर बताता हूँ आप सब को पूरा इसी के बारे में detail जो की कैसे तो first interface आप सब को ऐसा देखने को मिलेगा यहाँ पे आप सब अपनी वीडियो को ले सकते है and best चीज क्या है आप सब को अगर setting में दिखाऊं तो यहाँ पे आप सब को दिख रहोगा वीडा वाटर मार्क करके यह disable है तो आप चाहें तो इसको disable रह सकते हैं मैंने already कर रहा है इससे पता चलता है जो पहला एप है वो बिना वाटर मार्क के आता है and best चीज जो यहाँ प पूरा preview देख रहे है यह है पूरा Vita app का editing section जहां से आप पूरी चीज editing कर सकते हैं and जो screen आप सब को सारी चीजे में जल्दी सी clear कर देता है यहाँ पे आप सब को एक edit का option दिखेगा यहाँ पे आप सब की सारी चीजे होंगी like अगर आप सब को अपने वीडियो में बीच मे कोई भी cut देना है suppose यहाँ से आप सब को एक cut देना है तो यहाँ पे आप सब को करना है cut and suppose यह वाले पार्ट को भी cut करना है यह वाले पार्ट को कर देना है delete तो यह वाला पार्ट जो है वो delete हो जाएगा और आप सब back आइंगे तो यहाँ पे आप सब को एक transaction को option दिखेगा यहां पे आप सब कोई से भी transaction को डाल सकते हैं जो कि काफी तगड़ा और best feature लगा यहां पे आप सब add music कर सकते हैं तो यहां पे मेरे को music के काफी अच्छे-च्छे list देखने को मिले यहां पे आप सब को effect भी देखने को मिलता है जो कि काफी तगड़ी चीज है यहां पर आप सब music अपने device और video ले सकते हैं बाकी यहां पर ratio की बात करतो आप सब पूरा ratio का option देखने को मिलता है यहां पर आप सब को एक effect का नया वाला option दिया है और जो कि मेरे को काफी तगड़ा लगा आप सब कोई सब यह effect को यहां पर apply कर सकते हैं कोई भी चीज यहां पर lock नहीं है तो आप सब easily download करके सारे effect को लगा सकते हैं text को option मिलता है text कोई सा भी डालो यहां पर font भी option मिलता है style मिलता है text को animate करना है यह सारी चीजे आप सब को इस app में देखने को मिलेगी यहां पर आप सब filter भी लगा सकते हैं filter में आप सब को डेरो सारे filter देखने को मिलते हैं plus यहां पर आप सब अपनी volume को control कर सकते हैं background color को अगर blur blur करना है को सारी चीजे आप सब को यहां से देखने को मिलेगी अपनी video की speed को बढ़ाना घटाना है वो भी आप कर सकते है scale size अगर आप सब को कम छोटा करना है आप वो भी कर सकते है and rotate करना है तो rotate भी कर सकते है easy interface है easy to use है सारी चीजे आप सब को यहां पर export को option मिलेगा export easily हो जाएगा finally यहां पर मेरा video हो चुका है पूरा का पूरा export and अगर आप सब को देखना है तो मैं जल्दी से चले जाता हूं gallery में यहां पर मैं देख लेता हूं कहां पर है यह मेरा Vita का है तो आप सब यहां पर यह मेरी video हो चुकी है पूरी edit वह भी full HD में आप सब देख सकते हैं आप सब कहीं भी कुछ भी चीज़े एक्टम full HD में यह सारी यह जो वीटा एप के थूरू record की है तो guys definitely try करना का पूरा का पूरा free software है आप सब को काफी मजाएगा इसको use करने में भी आप सब को add pop-up नहीं होते इस app में तो guys यहां पर मेरा जो second app है मतलब मेरी जो second list में जो app आता है उसका नाम है X recorder I know यह recorder है बट इस काफी तगड़ा यह video edit भी करता है अगर आप सब सोच रहे है basic level वाली एकदम video editing तो मैं आप सब को suggest करूँ हम X recorder को एक बार definitely try करना तो सबसे पहले मैं open करता हूँ तो आप सब को best चीज किया है आप सब को इसमें already recorded मिलता है आप सब अपनी video को record कर सकते है record करने के बाद directly edit भी कर सकते है तो आपकी phone की screen को पूरा record करेगा plus इसमें कोई भी watermark देखने को नहीं मिलता है जो कि आपकी video की resolution यहां पर आप सब देख सकते है आप सब को इस app में थोड़े बहुत ads pop-up होंगे तो यह आप सब को ignore करना पड़ेगे और आप सब देखेंगे यहां पर watermark आ रहा है तो इसको कुछ नहीं करना बस यहां पर आप सब को free remove का option दिखेगा एक छोटा सा add आएगा जोगर इस बस इसको cut करना है और आप सब देखेंगे यहां पर पूरा का पूरा watermark हट चुका है तो best चीज यही है कि आप सब देख सकते हैं पूरा watermark हट चुका है नीचे की साइड आप सब को सारी चीजे editing की देखने को मिलेगी मैं एक चीज बतान चाहूंगा आप सब अगर basic level की editing करना चाहते है तो मैं यह आप को consider करूँगा क्यों क्यों कि इसमें आप सब को beach में split करने का option नहीं मिलता है मतलब आपको beach में घलती हो जाती है तो आप सब को वह देखना पड़ेगा बट अगर आप सब simple सी training gaming करना चाहते हो तो मैं यह वा चेंज करने तो आप वह सब सारी चीजे इसली कर सकते हैं रेशियो सलेक्ट कर सकते हैं YouTube वाला Instagram की मिल जाएगी and Facebook की भी मिल जाएगी and यहां पर आप सब को क्रॉप कर सकते हो easily बाकि यहां पर rotate को option है आप सब को अगर अपनी वीडियो को rotate करना है तो वह भी कर सकते हो बाकि जो वीडियो है वो रेंडर होना स्टार्ट हो गई है मतलब आपके phone wave होना स्टार्ट हो गई है जो कि अगर मैं आप सब को दिखाऊं गैलरी में जाके यहां पर आप सब देख सकते हैं screen capture में यह 26 second की मारी video edit हो गई है जो कि मैंने अभी-भी आपके सामने की थी और आप सब दूडरेटे 2-in-1 like screen भी record करें without watermark और video edit कर दे वो भी without watermark के तो यह वाला definitely consider कर लेना तो गई यहां पर तीसरे नमबर पर जो एप है उसका नाम है in short यहां आप सब को totally free मिलता है free of cost है मतलब watermark आप सब को नहीं देखने को मिलता है इस भी app में कैसे मैं जल्दी से इसको शो करता हूं जल्दी से यहां पर open करने के बाद आप सब को एक pro version आप सब करना है कर सकते बाकी यहां से cut option है आप सब को freely to use करना है तो आप freely यहां से use कर सकते हो कहां से करनी है यहां पर आप सब को देखने को मिलता होगा है यहां पर आप सब को select करने के बाद आप सब देखेंगे यहां पर थोड़े बहुत add आप सब को जिनने पड़ेंगे कि ignore करना बाकी आप सारी चीजे आप सब की पूरी editing यहां से ही होगी तो जो कि सब से पहले अगर मैं video पे लिए चिलिक करूँ तो आप सब को पूरा ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है यहां पर आप सब की पूरी को मिलता है यहां पर एन बहुत सारी चीजीघे हैं बाकि यहां पे में काुTE होती है जो की आप सब को देखने को मिलता है बाकि यह अपर एक और फीचर यहां पर आप आप सब को अन्डू करने का भी option मिलता है जैसे उन्डू करना है तो आप वह भी कर सकते हैं, रेडू करना है तो वो भी कर सकते हैं, बाकी canvas size में आप सब को YouTube, Instagram and बहुत सारे canvas size देखने को मिलते हैं, music आप सब इसके music भी use कर सकते हैं, काफी तगड़े हैं, अपने खुद के music भी use कर सकते हैं, बाकी voiceover भी कर सकते हैं, इसके through and, यहाँ पर आप सब कुछ भी type है and effect में भी आप सब को अच्छे खासे तगड़े glitch effects आप सब को देखने को मिलेंगे इसी app के through, बाकी adjust में आप सब contrast, warm, tilt, सारी चीजे easily कर सकते हैं, कोई दिक्कत नी होने वाली इस app के through, बाकी यहाँ पर pre-cut, split and delete, background, यहाँ पर आप सब change कर सकते हैं, कुछ भी लगा सकते ह आपकी मर्जी है and speed का option देखने को मिलता है, crop देखने को मिलता है, volume up down कर सकते हैं, सारी चीजे आप easily कर सकते हैं, बाकी duplicate, flip, आप सब को अपनी वीडियो को flip करना है, तो वो भी कर सकते हैं, यह सारी चीजे हो जाने के बाद, क्या करना है, यहाँ पर save and export का मिलेगा, यहाँ आपकी वीडियो होनी start होते हैं, best चीज क्या है, यहाँ पर देख सकते हो, आप सब यहाँ पर full HD में भी आप सब की वीडियो record होना start हो जाएगी, एक छोटा सा add show होगा, तो इसको ignore करना, इसको कर देना है, यहाँ से cut and आप सब की वीडियो जो है, वो render होना start हो जाएगी, आप सब यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमारी वीडियो हो चुकि है, पूरी तरीके से render, अब मैं आप सब को यहाँ पर gallery में जाके, यहाँ पर आप सब देखेंगे, in short, in short में जाके, अगर मैं आप सब को दिखाऊं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, पूरी की इसको open, open करने से पहले बता दू, free है, watermark आप सब को नहीं देखने को मेलेगा, इस app में भी, तो मैं जल्दी से करता हूँ, इसको open, जो first interface आप सब को यहाँ पे पूछेगा, अगर पूरो pack लेना है, तो आप ले सकते हैं, बाकि हमनी लेना है, मैं आपके लिए free बना रहा हू तो यहाँ पे आप सब को पहले interface ऐसा दिखने को मेलेगा, कहां से video edit करनी है, यहाँ पे plus section पे जाना है, new project, और जल्दी से अपनी कोई सी भी video को select कर लेना है, तो मैं जल्दी से select कर लेता हूँ, यहीवाली video, और आप सब को दिखेगा, यहाँ पे कोई, already कोई भी watermark देखन बढ़िया लगा यह, तो मैं इसलिए मैंने चौथे नमबर पे रखा है, यहाँ पे आप सब देख सकते हैं, videos को यहाँ से लेना है, and यहाँ पे आप सब को देखनी को मिलता है, split also, यहाँ पे आप सब को split करना है, इसको कर देना है, delete, delete करने के बाद यहाँ पे अगर आप क कुछ music हैं, जो की काफी तगड़े हैं, मेरको लगे, effect में भी आप सब को effect भी, और थोड़े बहुत अच्छे-च्छे effect देखने को मिलते हैं, बाकि आप खुछ से भी अपने phone की music के through डाल सकते हैं, filter में यहाँ पे आप सब को filter भी काफी अच्छे-च्छे देखने को मिलते यहाँ पे आप सब को contrast, warm, tilt, saturation सारी चीज़े देखने को मिलती हैं, यहाँ पे text के मामले में यहाँ सारी चीज़े same हैं, जैसे पिछले app की तरह है, सारी चीज़े आप easily customize कर सकते हैं, line, character, in, out, loom, animation देना हैं वो भी दे सकते हैं, बाकि sticker मिलता है, यहाँ पे speed मिलती है, background color को change range करना है, 16 ratio 9 जो की YouTube का होता है, वो मैंने कर लिया, voice over करना है, आप भी कर सकते हैं, rotate कर सकते हैं, flip कर सकते हैं, and crop कर सकते हैं, आप सब को save करके दिखाता हूं, जो की आप सब देखेंगे, 1080p पे, पूरी high quality में save होगी आपकी video, तो मैं जल्दी से कर देता हूं, save, यहाँ प देख लेते हैं, आप सब देखेंगे, यहाँ पर कोई भी watermark नहीं देखने को मिल रहा है, glitch effect भी आ रहा है, जो हमने लगाया था, easily, आप सब को पूरा, पूरा, full HD quality में, जो आपकी export होगी, वो आप सब को देखने को मिलेगी, तो definitely, consider कर सकते हैं, इस app को भी, गजज देखो आपके ओपर depend करेगा, मैं सारी list आप सब के सामने, जो best video editing app है, वो रख रहा हूँ, आप सब को choose करना है, कौन है आपके लिए सबसे best, in the end, last app जो मैं आप सब के लिए लाया हूँ, वो है Filmora Go, एक software भी आता है, wondershare Filmora 9 करके, जो की काफी तगड़ा मेरे software लगता है, तो आप सब देखेंगे, साइड में आपे watermark आ रहा है, इसको अगर मैं कट करने जाओंगा, आप सब को देखना पड़े का, तो आप 410 रुपे मैं कहूंगा, जादा तो नहीं है 410 रुपे, वीडियो एडिटिंग के लिए, तो मैं आप सब को बोलू हूँ, अगर पे कर सकते दो split लगाने के बाद इसको करना है, मेरे को delete, डिलिट करने के बाद यहाँ पर आप सेम ट्रांजिक्शन लगा सकते हैं, यहाँ पर music में भी आप सब को feature, music, extract, effect आप सब को देखने को मिलते हैं, यहाँ पर देरो सारे और voice over आप कर सकते हैं, बाकि text के मामले में same वही जो text ह देखने को मिलता है, इतने ही filter इस वंडर शेयर में दियो हुए है, बाकि यहाँ पर इफेक्ट के मामले में भी आप सब को डेरो सारे effect देखने को मिलते हैं, सब को यह वाला effect लगाना है, तो आप लगा सकते हैं, कितने time के लिए लगाना है, यह भी कर सकते हैं, तो जितने time के लिए लगाना आप सब लगा सकते हैं अगर आप सब कर सकते हैं कोई अगर आप सब को ब्राइटनेस लेवल कॉंट्रास्ट ये सारी चीज़े अगर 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 सकते हैं canvas size यहाँ पे आप चूछ कर सकते है background देख सकते है background color देख सकते है बाकी format आप सब देख सकते हैं यहाँ यूटुब वाला format select करके यहाँ पे back आ जाता हूँ port तो यहाँ पे export option दिखेगा यहाँ पे आपकी वीडियो हो रही है 720 पे अगर आप सब को full HD में चाहिए तो 270 रूपीज एक्स्ट्रा देनी पड़ेगी यहाँ पे मैं कर लेता हूँ इसको export so friends यहाँ पे हमारी Fulmora Go के थूप पूरी की पूरी वीडियो हो चुकी है यहाँ पे render रेंडर होने के बाद यहाँ पे आप सब को कर देना finish and आप सब को अगर मैं clear कर दूँ यहाँ पे Fulmora Go यहाँ पे आप सब देखेंगे छोटा सा आप सब को दिख रहे है छोटा से यहाँ पे वाटमा का रहे को को कोई problem नहीं है आप सब आपने वाटमा को ऐसे ही रहने दे सकते हैं so guys hopefully आप सब को मेरी वीडियो अच्छे लेगें कि दोस्तों वीडियो अच्छे लेगें कि comment section में लिख के जरूर बताना कौन सा अप लगा सब से best and guys यह वीडियो मेरे को एक package में लाना क्यों पड़ा क्यों कि जानता हूं बहुत लोग को problem होती है कोई ये वाला app में कोई problem हो जाती है कोई दूसरे app में problem हो जाती है तो इसलिए मैंने आज की वीडियो में आज editing software लाए था जो कि पूरा का पूरा package आप सब ने definitely enjoy किया होगा and hopefully आप सब को मजा आया होगा रिली में useful रहा होगा description box में सारे link मिल जाएंगे directly घुसके वहां से आप download कर सकते हैं और हम मिलते हैं ऐसी एकड़म excited और मज़िदा useful वीडियो के साथ तब तक के लिए बनाए